तो दोस्तों आप भी अगर रेडमी का फ़ोन यूज करते हैं और आपके फ़ोन में एक प्रॉब्लम आ रही है, रेडमी के अधिकतर फ़ोन में प्रॉब्लम आती है कि ये ऑटोमेटिक स्विच ऑफ और स्विच ऑन हो जाती है फ़ोन, जिसमें पता नहीं चल पाता कि इस फ़ोन में करे क्या, कौन सा एप्लीकेशन ऑन हो गया या क्या हो गया, कुछ भी नहीं पता चल पाता। तो फ्रेंड आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये जो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ और स्विच ऑन जो फ़ोन होता है उसका रीज़न क्या है। अच्छा, बहुत सारे रीज़न इसमें हैं कि मान लीजिए आपके फ़ोन में आपने खुद से टाइमिंग सेट कर दिया है कि आपका फ़ोन जो है इस टाइम में स्विच ऑफ होगा, इस टाइम में ऑन होगा, और आपको बिल्कुल भी नहीं पता चल पा रहा है कि हम उसे कैसे ऑफ़ करें या ऑन करें। तो फ्रेंड फ्रेंड आज की इस वीडियो में हम जानते हैं कैसे इसे सॉल्व करना है। सिंपली फ्रेंड आपको करना क्या है, आपको अपने सेटिंग में जाना है, रेडमी की सेटिंग में जाएंगे और आपको फ्रेंड यहाँ पर सर्च जो बार है यहाँ पर आपको टाइप करना है शेड्यूल। यहाँ पे आपको टाइप करना है schedule, S C H E D U L E, schedule. अब जैसे देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पर शेड्यूल टाइप किया, उसके बाद देख सकते हैं शेड्यूल पावर ऑन ऑफ का एक ऑप्शन यहाँ पर नीचे में आ रहा है, यहाँ पे हम टैप कर लेते हैं। अब देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पर जो है पावर ऑन टाइम जो है पावर ऑन टाइम जो है पाँच बज के उनसठ मिनट पर सुबह का दिखा रहा है और पावर ऑफ टाइम जो है रात के ग्यारह बज के तीस मिनट पर दिखा रहा है। सिंपली फ्रेंड आपको इसे यहाँ से बंद कर देना है दोनों को। अब आपका फ़ोन जो है ऑटोमेटिक स्विच और स्विच ऑफ स्विच ऑफ और स्विच ऑन नहीं होगा। अब आप जब चाहे तब अपने फ़ोन को स्विच ऑफ और स्विच ऑन कर सकते हैं। इसको आपको यहाँ पर डन कर देना है। जैसे डन करेंगे ये आपका ऑटोमेटिक ख़त्म हो जाएगा।